Hello everyone, this is vinita और आप सभी का स्वागत है आपके ही YouTube channel study with vinita में। यह है psychology का part 5 और इसका टॉपिक रहेगा आपका बाण्डुरा का सामाजिक अधिगम सिद्धांत। और इससे पहले part 4 तक वीडियो अपलोड हो चुकी हैं। अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को नहीं देखा है तो प्लीज़ मेरा चैनल विजिट कीजिएगा या फिर मैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, काफ़ी शॉर्ट वीडियो रहेगा ये, क्योंकि बहुत छोटा इसका सिद्धांत का ब्रीफ इंट्रोडक्शन मैं आपको पॉइंट टू पॉइंट करवाऊंगी, लेकिन बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आपके H TET, C TET, UP TET and plus DSSB में। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले होगा इस वीडियो का ब्रीफ इंट्रोडक्शन। यह है मनोविज्ञान part 5 और इस वीडियो में हम क्या-क्या सीखेंगे वो हम देखते हैं। फर्स्टली इस वीडियो में हम सीखेंगे कि अल्बर्ट बाण्डुरा का सामाजिक अधिगम सिद्धांत। सेकंड पॉइंट हम इसी वीडियो में सीखेंगे कि बाण्डुरा के द्वारा दिए गए तीन तत्वों का क्या-क्या परिणाम रहा। तो चलिए हम इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो ये है आपका फर्स्ट पेज जो कि काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो चलिए देखते हैं हम। सबसे पहले इसमें आता है कि बाण्डुरा का जन्म कब हुआ। तो बाण्डुरा का जन्म 4 दिसंबर 1925 को हुआ। जन्म तो हुआ लेकिन हुआ कहाँ वो हम देखते हैं। बाण्डुरा का जन्म कनाडा के अल्बर्टा प्रदेश में हुआ। जब उनका जन्म अल्बर्टा प्रदेश में हुआ तभी तो उनके नाम के आगे अल्बर्ट बंडूरा लगाया जाता है। ठीक है, तो आगे हम सेकंड पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। सेकंड है इसमें कि बाण्डुरा को कुछ लोग संज्ञानात्मक मनोवैज्ञानिक मानते हैं। देखिए जिसमें संज्ञानात्मक जिसमें टर्म आई है इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगी, इससे नेक्स्ट वीडियो ही होगी आपकी संज्ञानात्मक विकास पे। तो यहाँ पे मैं आपको शॉर्ट में समझा देती हूँ, लेकिन वहाँ पे आपका बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताते हैं कि बंडूरा को कुछ लोग संज्ञानात्मक मनोविज्ञान मानते थे। क्यों मानते थे? देखिए, क्योंकि इन्होंने अभिप्रेरणात्मक व स्वनियंत्रण तंत्र को व्यक्ति के व्यवहार के लिए उत्तरदायी माना है। उन्होंने कहा कि व्यक्ति का व्यवहार के लिए कौन प्रभावित करता है, एक तो उसका अभिप्रेरणात्मक, एक उसका स्वनियंत्रण तंत्र ही व्यक्ति के व्यवहार के लिए उत्तरदायी माना है। वह वातावरणीय कारकों को अल्बर्ट बंडूरा जी ने महत्व नहीं दिया है। किसको महत्व नहीं दिया है? वो है आपका वातावरणीय कारक। और किसको महत्व दिया है? वो है आपका अभिप्रेरणात्मक और दूसरा है आपका स्वनियंत्रण। चलिए आगे थर्ड पॉइंट की ओर हम आगे बढ़ते हैं। थर्ड है इसमें कि बाण्डुरा ने व्यवहार के अर्जन पर ध्यान केंद्रित किया है। बाण्डुरा ने किस पर ध्यान केंद्रित किया है? वो है आपका व्यवहार। तो इनका विश्वास था कि व्यवहारों का अर्जन, यानी कि जो हम अपने व्यवहार के अंदर जो वांछनीय परिवर्तन लेके आते हैं वो कैसे आते हैं? वो आते हैं आपके दूसरों के व्यवहार के निरीक्षण से। यानी कि बाण्डुरा जी ने कहा कि जो हम व्यवहार का अर्जन करते हैं, यानी कि व्यवहार जो, यानी मनुष्य का जो बिहेवियर होता है, यानी टाइम के अकॉर्डिंग उसमें चेंजमेंट होती रहती है। तो वो चेंजमेंट कैसे होती हैं? जब हम दूसरों के व्यवहारों को निरीक्षण करके जो चीज़ हमें उसकी अच्छी लगती है तो वो हम अंदर अपने अंदर अपना लेते हैं। तो इसलिए ये बाण्डुरा जी ने कहा है कि जो व्यवहारों का अर्जन पर ध्यान केंद्रित किया है वो किस लिए क्या है? क्योंकि व्यवहारों का अर्जन दूसरों के व्यवहारों के निरीक्षण से होता है।
आई होप आपको एक पॉइंट क्लियर हो गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर हम चलते हैं। इससे नेक्स्ट है आपका कि 1986 में बांडूरा ने अपनी एक पुस्तक, यानी उन्होंने एक पुस्तक लिखी थी 1986 में पब्लिश की थी। क्या उस पुस्तक का नेम था देखिए आप, वो है आपका social foundation of thought and action. ये थी आपकी पुस्तक का, यानी जो बांडूरा जी ने पुस्तक लिखी थी उसका नेम है। इसमें देखिए इस पुस्तक के अंदर उन्होंने क्या लिखा था वो दिखेगा। इस पुस्तक के अंदर यानी social foundation of thought and action के अंदर सामाजिक संज्ञानात्मक सिद्धांत की रूपरेखा तैयार की उन्होंने इस पुस्तक में। किसकी? सामाजिक संज्ञानात्मक सिद्धांत की रूपरेखा। इससे आगे है कि व्यवहारवाद ने प्रयोगात्मक विधियों को श्रेष्ठता प्रदान करते हुए निरीक्षण, मापन, फेरबदल जैसे चरों को महत्व दिया है। यानी कि इस पुस्तक के अंदर बंडूरा जी ने किस किस पर महत्व दिया है वो है आपका व्यवहारवाद में प्रयोगात्मक विधि कौन कौन सी, निरीक्षण, मापन, फेरबदल जैसे चरों को महत्व दिया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम। ये पॉइंट आपके क्लियर हो ही गए होंगे, फोर पॉइंट थे इसमें आपके। चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, काफी इंपॉर्टेंट रहेगा ये आपके लिए। प्लीज इसको कंप्लीटली देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। चलिए इससे आगे हम चलते हैं। बंडूरा के अनुसार, यानी कि उसकी एक मशहूर डेफिनेशन है वो हम देखते हैं कि बंडूरा जी ने क्या कहा है। देखते हैं हम कि बंडूरा के अनुसार वातावरण के फलस्वरूप जो व्यवहार विकसित होता है यह सत्य है। उन्होंने कहा है कि वातावरण के द्वारा जो हमारा व्यवहार होता है, विकसित होता है, यह बात बिल्कुल सत्य है, परंतु व्यवहार वातावरण को भी जन्म देता है। ये उनकी काफी मशहूर डेफिनेशन है, प्लीज इसको याद रखिएगा आप, बहुत ही इजी है ये कि वातावरण के फलस्वरूप व्यवहार विकसित होता है, यह बात सत्य है, परंतु व्यवहार वातावरण को भी जन्म देता है। ठीक है, इससे आगे हम बढ़ते हैं कि इस प्रत्यय को, इस कंसेप्ट को बंडूरा ने व्युत्क्रम दृढ़ता, व्युत्क्रम दृढ़ता मीन्स क्या होता है, व्युत्क्रम होता है आपका रेसिप्रोकल और दृढ़ता होता है इसमें डिटर्मिनेशन। यानी इस प्रत्यय को बंडूरा ने किसकी संज्ञा दी है, वो आपका रेसिप्रोकल डिटर्मिनेशन। आई होप ये पेज आपका अच्छे से क्लियर हो गया होगा। आप दोबारा देख सकते हैं, इसमें कुछ फैक्टर थे। सबसे पहला था उनका जन्म कब हुआ और कहाँ हुआ, उससे आगे थी उनको कौन सी संज्ञा दी गई है, इससे आगे था इसमें कि उन्होंने किस किस पर बल दिया गया है, एंड फोर्थ पॉइंट था आपका कि उन्होंने कौन सी पुस्तक में क्या उल्लेख किया है। इससे आगे थी आपकी बंडूरा के अनुसार महत्वपूर्ण डेफिनेशन। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। इससे आगे है आपका इससे आगे है आपका कि बंडूरा ने व्यक्तित्व को तीन तत्वों की अंत्यक्रिया का परिणाम स्वीकारा है, जो कि मैंने आपको ब्रीफ इंट्रोडक्शन में बताया था कि इस वीडियो का सेकंड पॉइंट आपका ये रहेगा। तो देखते हैं हम कि उन्होंने व्यक्तित्व के कौन से तीन तत्वों की अंत्यक्रिया का परिणाम स्वीकारा है। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। फर्स्ट है उसका वातावरण यानी एनवायरमेंट, काफी इंपॉर्टेंट है इसमें। और सेकंड पॉइंट उन्होंने दिया है व्यवहार, जो आपका बिहेवियर होता है। और थर्ड पॉइंट बंडूरा जी ने दिया है कि व्यक्ति की मनोवैज्ञानिक प्रक्रियाएं। ये तीन पॉइंट हैं उनके, ये आपको याद रखना बहुत जरूरी है, प्लीज इनको याद रखिएगा। क्या क्या है, एक तो है वातावरण, दूसरा व्यवहार और तीसरा है व्यक्ति की मनोवैज्ञानिक प्रक्रियाएं।
तो चलो देखते हैं हमें कि ऐसा उन्होंने तीन प्रक्रियाओं का परिणाम क्यों स्वीकारा है। सबसे पहले आता है उसमें कि व्यक्ति की मनोवैज्ञानिक प्रक्रियाओं से तात्पर्य है। क्या तात्पर्य है वो हम देखते हैं कि व्यक्ति की मनोवैज्ञानिक प्रक्रियाओं से तात्पर्य व्यक्ति के मस्तिष्क में प्रतिमाओं एवं भाषा को सजोने की योग्यता से है। यानी उन्होंने कहा है कि जो व्यक्ति के मस्तिष्क में जो प्रतिमाएं यानी जो इमेजेस होती हैं एवं जो लैंग्वेज होती है यानी भाषा को सजो सजोने की योग्यता से है। ठीक है, इससे आगे हम देखते हैं कि जैसे ही बंडूरा ने प्रतिमा शब्द को व्यक्तित्व की व्याख्या में सम्मिलित किया है, यानी कि जैसे ही बंडूरा जी ने प्रतिमा शब्द का जो मतलब यूज किया है यानी व्यक्तित्व की व्याख्या में सम्मिलित किया है, तो उन्हें क्या कहा गया है, वो है आपका उन्हें पूर्ण व्यवहारवादी मनोविज्ञान से अलग करके संज्ञानात्मक मनोवैज्ञानिक माना जाने लगा। तो आपका ये क्वेश्चन जरूर बन सकता है कि ऐसे कौन सा शब्द शब्द आपको नीचे ऑप्शंस में दिया होगा कि ऐसा कौन सा शब्द है जो बंडूरा जी जो यानी कि जो बंडूरा को व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक से अलग करके संज्ञानात्मक मनोवैज्ञानिक बनाता है, तो उसका आपका आंसर रहेगा प्रतिमा। ठीक है, ये आपका क्लियर हो ही गया होगा। चलिए हम आगे चलते हैं। इससे आगे है कि बंडूरा ने दो प्रकार के मॉडल युवा, कौन कौन से दो प्रकार के मॉडल युवा थे वो हम देखते हैं कि बंडूरा ने दो प्रकार के मॉडल युवा व्यक्तियों के व्यक्तित्व के विकास पर दृढ़ प्रभाव डालते हैं। यानी कौन कौन से हैं वो दो, फर्स्ट तो है आपका अभिभावक और दूसरा है आपका शिक्षक। यानी एक तो आपके पेरेंट्स आपकी मुख्य भूमिका निभाते हैं और दूसरा होता है आपका टीचर। तो चलिए हम आगे देखते हैं, ये आपका क्लियर हो गया होगा ना कि दो मॉडल युवा व्यक्ति कौन कौन से हैं। तो फर्स्ट है आपका अभिभावक, दूसरा है आपका शिक्षक। चलिए आगे देखते हैं हम। इससे आगे है आपका कि जब बालक देखता है कि अभिभावक या शिक्षक स्वयं अपनी प्रशंसा करते हैं, वो अपनी प्रशंसा क्यों करते हैं, जब वो अच्छा कार्य करते हैं और अपने आप को पुरस्कृत करते हैं, या फिर जब अभिभावक या शिक्षक खराब कार्य करने के लिए अपने आप को ही दोष देते हैं, तो वह भी इस प्रकार का व्यवहार सीख लेता है। यानी कि इसमें बंडूरा जी ने कहा है कि जब बालक देखता है कि यानी जो हमारे पेरेंट्स हैं, यानी जो हमारे टीचर जो हमसे बड़े हैं, अगर वो स्वयं अपनी प्रशंसा करते हैं, कब करते हैं, जब वो अच्छा कार्य करते हैं, अच्छा कार्य करते अपने आप को पुरस्कृत भी करते हैं, या फिर खराब कार्य करते अपने आप को दोष भी देते हैं कि भाई मैंने ऐसा क्यों किया, अगर मैं ऐसा कर लेता तो ऐसा हो जाता, यानी कि वो अपने आप से शिकायत रखते हैं। तो उन्होंने कहा कि तो वह भी इस प्रकार का व्यवहार सीख लेता है, यानी बच्चा उनको देखता है, बच्चा क्या करता है, अनुकरण की विधि के द्वारा बड़ों से जो उनका व्यवहार होता है वही अपने अंदर समा लेता है। तो बंडूरा जी ने इस पर बहुत विशेष रूप से बल दिया है। तो ये थी आपकी आज की वीडियो। आप देख सकते हैं सेकंड पेज, अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो आप ले सकते हैं आराम से। ये थे आपके तीन पॉइंट, जो तीन तत्व अंत्यक्रिया का परिणाम उन्होंने स्वीकारा है। इससे आगे थे ये इसके पॉइंट्स, आप इनका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, काफी हेल्पफुल रहेगा ये आपके लिए। याद जरूर कीजिएगा, एक बार पढ़ोगे तो इजीली आपको लर्न हो जाएगा।
इससे आगे ये है आपका लास्ट पॉइंट, आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Thanks for watching. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। नेक्स्ट जो आपका वीडियो होगा वो होगा वो होगा आपका जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास पर। और स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि फोर्थ पार्ट तक अपलोड हो चुके हैं। अगर आपने अभी तक उनको नहीं देखा तो प्लीज़ मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक आप ले सकते हैं और वहाँ से आप उन वीडियो को देख सकते हैं। तो चैनल का नेम है आपका study with vinita. अगर आपको वीडियोज़ अच्छे लगते हैं या आपके लिए हेल्पफुल रहती हैं तो मुझसे जुड़े रहने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और पास में बेल आइकन है, आप उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। इससे क्या होगा कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगी तो फर्स्टली आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।